आज हम बनाने जा रहे हैं भरवा शिमला मिड्ज इसके लिए हमने शिमला मिड्ज को अच्छे से दूब लिया है फिर इसको उपर से कट करके इसमें अंदर से इसके बीज वगरा सब निकाल देंगे और स्टफिंग के लिए लिए हमने उबलेवे आलू अब कड़ाई ले ले प्याज को हमें ज्यादा ब्राउन नी करना इसको थोड़ा कच्छा रखना है ताकि इसका आलू को साथ अच्छा स्वादा है अब डालेगा हम इसमें मसाले अल्दी पाउडर धनिया पाउडर लार मिर्च पाउडर और स्वादा के अनुसार नमक अब इन मसालों को इसमें डालों के शान अलू को हमें अच्छे से ब्हुन आज जितना हम यह आलू को भूण है उतना इसका स्वाद बढ़ेगा हम एफ यह द।ब डाला रहे हरा धनिया और इसको भी अच्छे से आल्यू के साथ मिला देंगे अब हमारे आलू की स्टफिंग तयार है अब इसे में प्लेट में निकालेंगे और जो हमारी खाले शिंबला मिर्च कर रहे हैं अंदर से उसके अंदर भरेंगे सिंबला मिर्च को हमको खोब भरना है जितना इसको ज्यादा भरेंगे उतने यह अच्छे स्वाद आएगा इसमें ऐसे ही हम सारी सिंबला मिर्च भरके तयार कर देंगे अब लेंगे हम उसी कड़ाएं में तेल और यह भरेवी सारी सिंबला मिर्च को तेल के साथ रख देंगे और इस पर ढखकन लगा देंगे और लो गया समय स्रफ लो फ्लेम में रखनी है और इसको थोड़ी थोड़ी देर बाद हम इसको पलटते रहेंगे ताकि यह चारों तरफ से साथ तरफ से पूरी तरफ से पक जाए ऐसे इसको हमें पलट पलट के पकाते रहना है और दो खशे प्लिए ऑगा लागन अभान दाउ्गे गनाम जा भी जाऑन डिका रहना है झाल झाल